हेलो फ्रेंड्स, मैं अंजली गोठाने, वेलकम टू मैं चैनल, आज हम देखेंगे साउथ इंडियन डिश, अपे, अपे खाने में बहुत ही अच्छे लगते हैं, और बहुत फटा-फट बन जाते हैं, तो चलिए देखते हैं कैसे बनते हैं आपने बैटर बनाने के लिए हमें लगेगी एक कटोरी उड़द दाल और दो कटोरी चावल, इसे हमें तीन ते चार घंटे भिगो के रखना है, बाद में पीस ले ना है, पीसने के बाद इसे ओवरनेट रख देना है, यहनिकी, 9-10 घंटे इसे रख देना है, रखने के बैटर इस तरह फर्मेंट हो जाएगा इस तरह ये फर्मेंट हो जाएगा अभी इस बैटर में हम एक चमच नमक ग्रेटेड कोकनट फ्रेश ग्रेटेड कोकनट कोरियंडर जाले की धनिया और ये मुंफली के दाने हैं हमने इसे थोड़ा सा बून के दरदरा पिस लिया है ये भी हम इसमें डाल देंगे ये अब हम सब निक्स कर देंगे अभी हम इसमें थोड़ा तड़का डाल देंगे तड़के के लिए मैंने कड़ाई रखी है और हम पहले हम तड़के के लिए कड़ाई गराम कर लेते हैं और उसमें डालते हैं तिल कम से कम दो चमबच मैंने तिल डाला है इसमें डालते हैं राईस अब इसमें डालते हैं पर्टा प्याज और हरे निक्षी प्यास को थोड़ा ट्रास्वरंट हो रहे तर बूलते हैं अब हम तड़का डालते हैं हमारे इस बैटर में हम अजूर्णब्र करते हैं है इस तरह पर्टा राईस के ढ़ंगे लेटाए यह आपधार करते हैं मैं अभी से गरम करने के लिए रखती हूँ अभी मैं अपे मैंन में थोड़ा थोड़ा तेल डालती हूँ बहुत आसान है ये रेसिपी बनाना और बहुत ही फटा फट बन जाती है सुबह के नाष्टे में आप बना सकती है इसे अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके दो अबिटाती है अबिटा अबिटाती है सील दोड़ा समुए अबिटाती है याद रेक्रपार याबिटाती है अब यहां इसे निटाल लेते हैं देखें कि बिलम मस्त हो गए है दो मिनिट रखा था मैंने इसे बहुत जल्दी हो जाता है यह अब यह साइड से भी अपोजिट साइड से भी से हम थोड़ा पका लेते हैं और अब देते हैं ढपा लेते हैं अब यहां इसका ढपकन लिका लेते हैं अब यह साइड भी चेप कर लेते हैं व्यास मैंने बन किया है यह साइड में से भी बहुत ही अच्छे से हो गया है अभी हम इससे निकाल लेते हैं इन अपों को हमारे अप पे रेडी है इन अपों को हम कोकोनट के चतनी के साथ सर्व कर सकते हैं खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइप कीजिए शेर पीजिए और सबस्क्राइब करके बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि मेरा आने वाला वीडियो आप सबसे पहले देख पाई Thank you